नमस्कार, मैं प्रिया राज, आप देख रहे हैं ek news 24। आपको बता दें, पप्पू यादव यानी कि पूर्णिया के सांसद, काफी चर्चे वाले सांसद, जनता के बीच रहने वाले सांसद को बड़ी धमकी मिली है, वो भी लिफाफे के जरिए। हालांकि कुछ दिन पहले ही पप्पू यादव को जरा सा लगातार कॉल करके धमकियां मिलती जा रही थी। इस बीच पप्पू यादव डरे सहमे भी नजर आए थे। सलमान खान के मसीहा बनने निकले थे पप्पू यादव। याद है आपको कि बाबा सिद्दीकी के हत्या के बाद पप्पू यादव सक्रिय हो गए थे और कहा जाए तो लॉरेंस बिश्नोई गैंग्स के ऊपर कड़क जवाबदेही शुरू कर दिए थे, जिसे लेकर लॉरेंस बिश्नोई गैंग्स के द्वारा उनको लगातार धमकियां मिलनी शुरू हो चुकी थी। इस बीच फिर से एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। पूर्णिया के सांसद पप्पू यादव को अब लिफाफे के जरिए धमकी मिला है, जो काफी सनसनी और हैरान करने वाली बात है। तो आइए हम आपके बीच साझा करते हैं कि आखिरकार ये धमकी उन्हें आखिरकार क्यों मिली, कैसे मिली। तो आपको बता दें, पूर्णिया से निर्दलीय सांसद पप्पू यादव को स्पीड पोस्ट से धमकी मिली है। धमकी देने वाले ने खुद को गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई का दोस्त बताया है। लेटर सुपौल के अर्जुन भवन स्थित आवास के पत्ते पर भेजा गया है। लेटर में कहा गया है कि 15 दिनों के अंदर अर्जुन भवन को उड़ा देंगे। लेटर में कुंदन कुमार नाम के युवक ने पप्पू यादव को खुली चुनौती देते हुए अपनी उल्टी गिनती शुरू कर देने की बड़ी धमकी दी है। इस लेटर के बाद से सांसद के समर्थकों के डर का माहौल है। स्पीड पोस्ट पर लिखे नाम और पते के मुताबिक सांसद पप्पू यादव को धमकी देने वाला लेटर सुपौल के छत्तापुर से आया है। खुद को गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई का दोस्त बताते हुए कुंदन कुमार ने अपने पते के साथ ही दो मोबाइल नंबर भी लिखा है। अब सांसद पप्पू यादव के नाम आए लेटर में कुंदन कुमार ने अपने पिता का नाम स्वर्गीय विनोद राम, जबकि मां का नाम रबिया देवी बताया है। खुद को सुपौल के छातापुर थाना के कामत कुशनगंज गांव निवासी बताते हुए लेटर में लिखा है, मेरा कहना है पप्पू यादव, तुम पूर्णिया के सांसद हो तो सांसद बनकर रहो। मेरे दोस्त लॉरेंस बिश्नोई तुम्हें साबरमती जेल से कॉल करता है और तुम कॉल क्यों नहीं उठाते हो? तुम्हारा घर अर्जुन भवन पूर्णिया में है। तुम्हारी उल्टी गिनती आज से शुरू हो गई है। अब पंद्रह दिन के अंदर अर्जुन भवन को उड़ा देंगे। तुमको जब हमसे संपर्क करना होगा तो तुम मेरे मोबाइल नंबर पर कॉल कर सकते हो। इस लेटर की सूचना सांसद पप्पू यादव ने कॉल कर एसपी कार्तिकेय शर्मा को दी है। छठ के पहले अर्घ के दिन यानी 6 नवंबर की रात दो बजकर पच्चीस बजे और सात नवंबर को सुबह नौ बज के उनचास बजे व्हाट्सएप पर सांसद को सुपारी लेकर जान से मारने की धमकी दी गई थी। धमकी देने वाले ने दावा किया था कि वो गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई गैंग का सदस्य है। धमकी देने वाले ने खुद को भी कोड़ी भाई बताया था। व्हाट्सएप की डीपी पर लॉरेंस बिश्नोई की तस्वीर लगी थी। इस धमकी को लेकर पप्पू यादव की निजी सांसद सचिव मोहम्मद सादिक आलम ने दिल्ली के एक थाने में शिकायत दर्ज कराई थी।
तो जैसा कि अभी आपने सुना कि पप्पू यादव को लंबी मिली धमकी को लेकर पप्पू यादव काफी डरे सहमे हैं, इसकी जानकारी पुलिस प्रशासन को दे दी है। लेकिन आपको बता दें, धमकी देने वाले का नाम कुंदन कुमार है और वो साफ तौर पे कह रहा है कि आपके आवास को उड़ा दिया जाएगा। अर्जुन जो उनका घर है उन्हें उड़ाने की बड़ी धमकी मिली है। हालांकि उनको ये भी चेतावनी दी गई है कि अगर आप हमसे संपर्क करना चाहते तो मेरे नंबर पर भी कॉल कर सकते हैं। इस तरह की धमकी को लेकर पप्पू यादव काफी ज्यादा परेशान है। आपको बता दें कि वो खुद को लॉरेंस बिश्नोई का दोस्त भी बताया है, यानी लॉरेंस बिश्नोई गैंग ने उनको पहले से चेतावनी दी थी और पप्पू यादव उस समय अपना एक वीडियो भी साझा किए थे जिसमें वो साफ तौर पे अपने तेवर बदले नजर आते, जो लॉरेंस बिश्नोई गैंग के ऊपर लगातार बोल रहे थे, वो काफी विनम्र भाव से बात करने लगे थे। इसके बाद भी पप्पू यादव के लॉरेंस बिश्नोई गैंग्स के द्वारा धमकी जो मिली है, अब देखने वाली बात होगी कि अगला कदम पप्पू यादव का क्या रहेगा, प्रशासन आखिरकार कैसे इस पे कार्रवाई करती है, देखना दिलचस्प रहेगा। तब तक के लिए आप यूं ही बने रहिएगा ek news 24 पर। धन्यवाद।